Hi friend, welcome back to my channel beauty gossip, जहां मैं आपको बताती हूं कई सारे skin care tips, hair care tips, beauty care tips, साथ ही कई आसान डीआईवाई भी। तो आज के इस डीआईवाई में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक आसान सा ट्रिक जिसकी हेल्प से आप अपनी स्किन को soft बना सकते हैं और अपने स्किन को ड्राई होने से भी रोक सकते हैं। साथ ही ये जो डीआईवाई है ये आपकी स्किन पे एक नेचुरल सा पिंकिश निखार लेके आएगा। दोस्तों बहुत ही आसान ये डीआईवाई है, एक मिनट से भी कम टाइम में ये तैयार हो जाता है और इसका सबसे अच्छा बेनिफिट है कि अगर आप इसे किसी भी सीज़न में यूज़ करते हैं तो आपकी स्किन जो है बहुत ही अच्छी बनी रहेगी, बहुत ही soft बनेगी। और अगर आप इसे विंटर में यूज़ करते हैं तो आपके स्किन की ड्राइनेस की जो प्रॉब्लम होती है वो फेस नहीं करनी पड़ेगी। आपकी स्किन पे जो ageing के निशान आ जाते हैं उन ageing के निशानों को ये आने से रोकता है। साथ ही आपके स्किन के पीएच बैलेंस को भी अच्छे से मेंटेन करके ये डीआईवाई रखता है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कैसे ये डीआईवाई आपको करना है। इसके लिए आपको चाहिए थोड़ा सा एलोवेरा जेल और एक चुकंदर, बस इतना ही आपको चाहिए और बहुत ही आसान ये डीआईवाई है। तो वीडियो में देखिए मैं बताती हूँ कैसे।
तो इस डीआईवाई के लिए आप एक मीडियम साइज़ का चुकंदर लें जिसे आप अच्छे से छील लें और उसके बाद आप कद्दूकस करें। आप चाहे तो इसे मिक्सी में भी पीस सकते हैं, मैंने यहाँ पे कद्दूकस किया है। उसके बाद आप किसी छन्नी या फिर किसी कपड़े की मदद से इसका सारा रस निकाल लें। मैंने यहाँ पे छन्नी का यूज़ किया, आप चाहें तो कपड़े की मदद से भी रस निकाल सकते हैं। अब आपने जो रस निकाला है इसमें आपको करना क्या है कि एक चम्मच एलोवेरा जेल ऐड करना है। मैंने यहाँ पे बाज़ार का एलोवेरा जेल लिया है, अगर आपके पास घर का एलोवेरा जेल है तो आप उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लें। एलोवेरा जेल को चुकंदर के रस में आपको अच्छे से मिक्स करना है। जब आप अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो उसका कलर कुछ इस तरह का हो जाएगा और आपका ये सीरम बन के तैयार हो जाएगा। अब यहाँ पे मैं आपको हाथ में डेमो दे रही हूँ, हालांकि वीडियो के एंड में मैं अपना फेस पे भी आपको करके बताऊंगी। तो आपको करना ये है कि रोज़ रात में सोने से पहले आप अपने फेस को अच्छे से धो लें और उसके बाद इस जेल को आप इस तरह से अपने फेस पे लगा सकते हैं। इसको डेली लगाने से क्या होगा कि आपके जो फेस पे ageing के निशान होते हैं वो नहीं आएंगे, आपके रिंकल्स दूर होंगे। साथ ही कितनी भी ठंड हो, कितनी भी सर्दियां हो, आपकी स्किन हमेशा soft और मुलायम बनी रहेगी।
तो ये था आज का आसान सा वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि कैसे आपको ये डीआईवाई सीरम बनाना है जो आपकी स्किन को विंटर में ड्राइनेस से रोकेगा, आपकी स्किन को पिंकिश लुक देगा और साथ ही आपकी स्किन को बहुत ही soft और ageing के निशान आने से भी रोकेगा। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिए। अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबा के चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।
तो ये यहाँ पे मैं आपको बता रही हूँ कि अगर आपको हैंड पे समझ में नहीं आया कि कैसे यूज़ करना है तो मैंने यहाँ पे वीडियो के एंड में आपको डाल दिया है कि चेहरे पे आप इसे किस तरह यूज़ कर सकते हैं। जब आप अपना फेस अच्छे से धो लें तो इस तरह आप अपने पूरे फेस पे इसे डॉट डॉट करके लगाएँ। पूरे फेस पे आप फाउंडेशन की तरह से डॉट डॉट करके लगा सकते हैं। उसके बाद आपको करना क्या है कि सर्कुलर मोशन में हल्के हाथों से इस जेल को अपने फेस पर पूरा लगाना है। आप पूरे फेस पे इसे अच्छे से लगाएँ, नोज़ के आसपास, आइज़ के आसपास और फोरहेड पे, चिन पे अच्छे से आप इस जेल को लगाएँ। आइज़ के आसपास लगाने से क्या होगा कि आपके फेस पे जो रिंकल्स हैं या ageing के निशान जो होंगे वो दूर हो जाएंगे। और आपको हल्के हाथों से इसे सर्कुलर मोशन में लगाना है और इसे लगा करके सो जाना है और सुबह उठ के नॉर्मल पानी से अपना चेहरा धो लेना है।